शहर का दिल उर्दू शायरी शास्त्रिय संगीत और स्वादिष्ट अवधी ग्यंजनों की सुगंध की लए के साथ धड़कता है। यहां की सांस्कृतिक धरोहरें इसे और भी जीवन्त बनाती है। लखनव की कहानिय सिर्फ इतिहास की किताबों तक ही सीमित नहीं है। यह इसकी हलचल भरी सडकों, जीवन्त बाजारों और यहां की लोगों के गर्म जोशी भरे आतिथि में जीवन्त है। यहां की लोग अपने महमानों का स्वागत दिल से करते हैं। यह लेक लखनव के मनोरम इतिहास में तल्लीन करता है। सदियों से इसकी यात्रा और एक आधुनिक भारतिय शहर के रूप में इसके उद्भव की पड़ताव करता है। लखनव का इतिहास और वर्तमान दोनों ही अद्वतिये हैं। इस मनोरम शहर की तरतों को उजागर करते हुए हमारे साथ जुड़ें। इसकी प्राचीन जड़ों से लेकर इसके आशा जनक भविश्य तक। लखनव का भविश्य भी उतना ही उज्जवल है जितना इसका अतीद। लखनव और उसके आसपास के ख्षेत्र का इतिहास सदियों पुराना है। प्राचीन हिंदू महाकाव्यों में इसका उलेक मिलता है जो मिथकों और किन्वदंतियों के समय में इसके अस्दित्व का सुझाव देता है। हालांकि लखनव का उत्थान मुगल काल के दौरान आकार लेने लगा। मुगल अपनी शाही महत्वा कांक्षाओं और कला और संस्कृती के संरक्षन के लिए प्रसिद्ध इसक्षेत्र के सामरिक महत्व को पहचानते थे। गंगा नदी के उपजाओ मैदानों पर स्थित लखनव, मुगल शासन के तहत एक प्रांतिय राजधानी बन गया। इसी काल के दौरान शहर में भव्य उद्ध्यानों, मस्जिदों और महलों का निर्मान शुरू हुआ जो इसके भविश्य की महिमा की और इशारा करते हैं। अठारवी शताबदी ने मुगल सत्ता के पतन के साथ लखनव के इतिहास में एक महत्वपून मोड ला दिया। सामराज्य के अवशेशों से नवाब के रूप में जाने जाने वाले स्वतंत्र शासक उठे जिन्होंने उत्तरी भारत के विभिन हिस्सों पर अपना प्रभुत्व स्थापित किया। लखनव अवद के नवाबों की सत्ता की सीट बन गया। कला, संस्कृति और शिक्षा के महान सनरक्षत नवाबों ने लखनव के लिए एक स्वर्णिंग युग की शुरुआत की। उन्होंने शहर को उत्कृष्ट शोधन के केंदर में बदल दिया, जिसकी विशेष्टा इसकी अनूठी स्थापत्य कला, साहित्यक सभाएं और एक जीवन्त सामाजिक जीवन था। सुन्दर्ता और अपव्य के प्रती नवाबों का प्रेन लखनव में जीवन के हर पहलू में झहलगता था। नवाबों के अधीन लखनव एक सांस्कृतिक केंदर के रूप में विकसित हुआ। ये शहर पूरे भारतिय उपमहा द्वीप और बाहर से कलाकारों, कवियों, संगीतकारों और विद्वानों को आकरशित करता था। नवाबों के दरबार कला और शिक्षा के सनरक्षक बन गए, एक अनोखे सांस्कृतिक मिश्रण का पोशन किया, जिसने फार्सी लालित्य को भारतिय परंपराओं के साथ जोड़ा। इस अवधी में उर्दु कविता का विकास हुआ, लखनव इस परिश्कृत भाषा के एक प्रमुख केंद्र के रूप में उभरा, शहर शास्त्रिय संगीत और नृत्य की धुनों से गूंज उठा, जिसमें कथक एक शास्त्रिय नृत्य शैली को काफी सनरक्षन प्राप्त हुआ, भोजन के प्रति, नवाबों के प्रेम ने उत्तम अवधी व्यंजनों को जन्म दिया, जो अपने सम्रिद्ध स्वाद और सुगंधित मसालों के लिए जाना जाता है सेक्शन पांच, ब्रिटिश शासन की छाया जैसे जैसे 18 जीन शताबदी करीब आ रही थी, भारत में एक नया युग शुरू हो रहा था इस्ट इंडिया कंपनी ने सत्ता और धन के लिए अपनी अत्रिप्त भूक के साथ व्यापार के बहाने से भारत में प्रवेश किया धीरे धीरे उन्होंने भारत पर अपनी पकड मजबूत कर ली और अपने सामराज्य का इस्तार किया आंतरिक कलहा और बाहरी दबाव से कमजोर हुए अवद के नवाब अंतितर ब्रिटिश सक्ता के आगे घुटने के लिए उनकी शक्ति और प्रभाव धीरे धीरे कम हो गए 1856 में एक महत्वपूर्ण घटना घटी अवद के बाकी हिस्सों के साथ लखनओ भी ब्रिटिश शासन के अधीन आ गया लखनओ को ब्रिटिश इस्ट इंडिया कमपनी ने अपने कबजे में ले लिया जिससे शहर का परिद्रिश बदल गया अवद के विलाय ने स्थानी आबादी में व्यापक आक्रोश फैला दिया लोग अपने अधिकारों और स्वतंतरता के लिए लड़ने लगे अंग्रेजों को उनकी आर्थिक शोशन की नीतियों और भारतीय रीती रिवाजों और परंपराओं के प्रति उपेक्षा के साथ एक बड़े खत्रे के रूप में देखा जाने लगा स्थापित व्यवस्था और जीवन के तरीके के लिए खत्रा के रूप में देखा जाता था भारतीय समाज में असंतोश बढ़ने लगा अवद का विलाय भारतीय इतिहास में एक महत्वपूर्ण मोड साबिक हुआ जिसने पूरे देश में हलचल मचा जिसने विद्रोह की लपटों को प्रजवलित किया जो जल्द ही राष्ट्र को अपनी चपेट में ले लेगा ये विद्रोह भारतीय स्वतंतरता संग्राम की नीव बन गया जिसने आने वाले बर्षों में और भी बड़े संगर्षों को जम दिया सेक्शन 6 आजादी के लिए लखनव का रोना 1857 का विद्रोह 1857 के वर्ष ने भारत के स्वतंतरता संग्राम में एक महत्वपूर्ण क्षन देखा सिपाही विद्रोह जिसे प्रथम भारतीय स्वतंतरता संग्राम के रूप में भी जाना जाता है लखनव इस विद्रोह का एक महत्वपूर्ण मंच बन गया शहर के निवासी, नागरिक और सिपाही बिटिश शासन की अवग्या में उठ खड़े हुए लखनव में विद्रोह का नेत्रित्व अपदस्थ नवाब वाजिद अली शाह की पत्मी बेगम हजरत महल में किया था उलेखनीय साहस और नेत्रित्व की महिला, बेगम हजरत महल में लखनव के लोगों को संगठित किया और बिटिश सेना के खिलाफ बहादुरी से लड़ाई बड़ी लखनव की घेरा बंदी, एक लंबा और खूनी संगर्श, भारतिय प्रतिरोध का प्रतीक बन गया सेक्शन साथ स्वतंत्रता और एक नया सवेरा 1947 में बिटिश शासन से भारत की स्वतंत्रता ने लखनव के लिए एक नए अध्याय की शुरुआत की यह शहर जो कभी रियासतों के शासन और अपनिवेशिक पतिरोध का प्रतीक था अब एक नय स्वतंत्र राष्ट्र के हिस्से के रूप में पुनर निर्मान और प्रगति के पत पर था अपनी सम्रिध विरासत और रणनीतिक स्थिति के साथ लखनव उत्तर प्रदेश राज्य की राजधामी बना स्वतंत्रता के बाद के युग में लखनव ने एक आधुनिक भारत की मांगों के साथ अपनी एतिहासिक विरासत को संतुलित करने का प्रयास देखा यह शहर नए शिक्षन संस्थानों, उद्योगों और प्रशासनिक केंद्रों का घर बन गया सेक्षन आठ लखनव विरासत और संस्कृति की एक टेपेस्ट्री आधुनिक भारत में व्याप्त परिवर्तन की हवाओं के बावजूद लखनव अपने अनूठे आकर्शन और संस्कृतिक विरासत को संरक्षित करने में काम्याब रहा है ये शहर अपने समरिध हतीत का प्रमाण है इसके परिद्रिश्य में कई समारक उद्ध्यान और एतिहासिक स्थल है भूल भुलया जैसे गलियारों के साथ एक वास्तु शिल्प चमतकार बड़ा इमाम बाड़ा नवाबों की भव्यता का प्रमाण है एक भव्य प्रवेश द्वार, रूमी दर्वाजा, शहर के मुगल प्रभावों की याद दिलाता है 1857 की लड़ाईों से जखमी रेजिडेंसी लखनओ के स्वतंतरता संग्राम की मारमे की याद दिलाता है सेक्शन 9 साहित्य, संगीत और व्यंजनों का शहर लखनओ की सांस्कृतिक जीवन्तता इसके समारकों और एतिहासिक स्थलों तक ही सीमित नहीं है मुशायरों या कविता संगोष्टियों के साथ शहर उर्दु कविता और साहित्य का केंद्र बना हुआ है शास्त्री अनृत्य शैली कथक की विरासत को कई संस्थानों और कलाकारों द्वारा जीवित रखा गया है खाने के शौकीन लखनओ के स्वादिष्ट अवधी व्यंजनों का स्वाद लेने के लिए आते हैं मुह में पानी ला देने वाले कबाब से लेकर भरपूर, सुगंधित बिर्यानी तक लखनओ अपने नवाबी रसोरी के इतिहास के माध्यम से एक पाक यात्रा प्रदान करता है सेक्शन दस लखनओ की आत्मा की एक ज्छलक लखनओ का सही मायने में अनुभव करने के लिए व्यक्ति को इसके समारकों से आगे निकलना चाहिए और शहर के जीवन्त सडक जीवन में खुद को विसरजित करना चाहिए चहल पहल भरी चौक अपनी तंग गलियों और रंगीन दुकानों के साथ पुराने लखनओ के दिल की एक ज्छलक पेश करती है यहां आपको चिकनकारी कड़ाई उत्तमित्र और हस्त निर्मित आभूशन जैसे पारंपरिक शिल्प मिल सकते हैं लखनओ के लोग अपनी गर्म जोशी और आतित्य के लिए जाने जाते हैं शहर के आकर्शन को बढ़ाते हैं लखनओ की भाषा में संबोधन के विनम्र शब्दों और विनम्र वाक्यांशों का इस्तिमाल किया जाता है जो शहर की परिश्कृत संस्कृती को दर्शाता है सेक्शन 11 लखनओ एक उभरता हुआ शहर आज लखनओ परिवर्तन के दौर से गुजर रहा है एक आधुनिक भारत की मांगों के साथ अपनी सम्रिध विरासत को शानदार धंग से संतुलित कर रहा है यह शहर अपने एतिहासिक धरोहरों को संजोते हुए नए युग की आवश्क्ताओं को भी पूरा कर रहा है यह शिक्षा, प्रोध्योगी की और वानिज्य के केंदर के रूप में विकसित हो रहा है यहां के विश्व विद्यालय और तकनीकी पार्क इसे एक प्रमुक शैक्षिक और व्यावसाइक हब बना रहे है यह शहर तेजी से बुनियादी धांचे के विकास का गवाह बन रहा है नए निर्मान स्थलों और परियोजनाओं के साथ नए राजमार्ग, एक्सप्रेसवे और अन्य महत्वपूर्ण सडकों का निर्मान हो रहा है और एक आगामी मेट्रो प्रणाली इसके परिदृषिक को बदल रही है यह मेट्रो प्रणाली शहर की परिवहन व्यवस्था को और भी सुगम बनाएगी जैसे जैसे लखनव भविश्य को अपनाता है वह अपने अतीत को भुलाए बिना ऐसा करता है ये शहर अपने एतिहासिक धरोहरों को संजोते हुए नए युक की आवश्यक्ताओं को भी पूरा कर रहा है। ये शहर इस बात का एक उज्जवल उदाहरण है कि कैसे एक शहर अपनी सांस्कृतिक पहचान को संरक्षित करते हुए प्रगती को अपना सकता है। यहां की वास्तुकाला में पुराने और नए का अध्भुत संगम देखने को मिलता है। लखनव, इतिहास, संस्कृति और आधुनिकता के अपने मनोरम मिश्रण के साथ यात्रियों को इसकी कई परतों की खोज करने और इसके अनूठे आकरशन का अनुभव करने के लिए प्रेरित करता है। यहां के जीवंत बाजार, एतिहास, सिक्स्थल और आधुनिक सुविधाएं इसे एक अध्वितिय गंतव्य बनाते हैं।